असलाव निकौंट मैं हूँ फरीनाज तो जी आज हम गये थे गार्डन बक्च को लेकर क्योंकि गर्मियां हैं तो बच्चे बहुत जित कर रहे थे गार्डन जाने के लिए आज था बुत का दिन तो सिर्फ गार्डन में बुत की दिन लेडिस अलाव होती हैं तो सिर्फ हम लेडिस तिन लेडिस गए थे तो तक्रीबन कोने तीन बेजे तक हम गार्डन पहुँच गए थे फिर टिकेट लेकर हम हो गए इंटर तो यह थे बच्चे और आगे दो लेडिस और एक नुब यह जू आने की जड़े एकसाइटमेंट चेक करें आप तो जी हम गए इंटर हो गए जब हम तो हमने अच्छी से जगा देखा है हमने लिए कुछ सेलफी यह मेरी बेस्ट सेलफी बहुत प्यारी आई थी है और बाकि हम यह तीन लेडिस थे तो जी एड्मोस्फियर अच्छा नहीं था बहुत गर्मी हो रही थी आज क्योंकि हीट स्टॉक का तो वैसे ही कहा हुआ है लेकिन गर्मी थी काफी तीन बज़ रहे थी फिर भी काफी जो है ना सूरच आप अताप से चमक रहा था बाकि दूपैर का खाना तो हमने खा लिया था पर हम लेके गए थे इसमें स्नेक्स वगएरा के साफ से हम लेगे थे चिकन मैकरोनी और थे यह हमारे दही बढ़े और एस विजर कोडरिंग तो लाजमी मस्ट है और बाकि यह थी हमारी कुछ चिप्स मिक्स वगएरा तो जी पहले हमने घ्री से जगह देखकर हमने खाई यह सब थे हाफ आफ चिछ tehा एफ रोग गोती हगती हाफ बात हं अब पर हमने देखनी से ज़ये गए जानवर तो पहले हैं हमने की फिर यह था मॉर फिर जानवर यह बड़ा मॉंकी था तो बाकि हमने और जानवर पीट्हे एक काफी रश था आज क्योंकि बुद का दिन था तो बहुत लेडिस आए नहीं थी और लेडिस तो ऐसी आए नहीं थी इसे ड्रेसिंग करके कि वस ऐसे लगा था शादी में आए हुए है बिंदिया लगा आए वे केज हमर लगा के बाकी ये था हमारा टाइगर जरा से टाइगर ये थे टर्टल और यहां बहुत स्मेल आ रहा थी जिसके वज़े से आमना को लग रहा था कि मुझे उडिटी आ जाएगी जी पिर हम बेठें ट्रेन में ये बड़ी जबदस्ती हमने एक दफ़र ट्रेन की फिर हमारा दिल नहीं बहरा हम दुबारा ट्रेन में बैठें तो पिर बाद में आप पैदल जो है फिर फिर जगाओं पर जा सकते हैं आपको पता चल जाएगा के कहा कौन सी चीज है तो जी हमारी रेल गड़ी चुका-चुका सफर शुरू हो गया तो जी पहले तो ये थोड़े से हमने या पर जानवर वागरा नजर आ रहे थे हमें पिर आगे चुका-चुक हमारी चलती रही बड़ा मज़ा आया था इसमें बैठने का वैसे अलगी मज़ा है तो बाकी ये देखें ये कैंटीन बगरा भी आगई सामने और ये ग्रासिंग बगरा तो फ्रीज बगरा थे ये देखें ये फोटो शॉप भी है थी यापर कि अगर आप तस्वीरे बगरा दुलवाना चाहें मैंगी कि चवाकर तो आप दुलवा सकते हैं बाकी कुछ जानबर थे इनहीं पर साइट से जो जो मेरे से शूप हो पाया वो मैंने शूप कर लिया बाकी जो रह गया ये था मुम्ताज महल कराची के जू का मुम्ताज महल ना खा और हम बच्पन से अपने देख रहे हैं मुम्ताज महल में जो खातून है वो जैसी थी वो वैसे ही आज भी है और शायद आगे भी वो वैसी रहेंगी फिर प्रेंस से उतार कर हम लोग ने ली आइस क्रीम योगे गर्मी थी तो आइस क्रीम खाने का तो बड़ा दिल था पर मैंने चोकबार ले थी आमना ने कप्रिया था पर आमने तो आदा कब खाकी मुझे दे दिया और मेरी चोकबार खुद में ले ली क्योंकि उन्हें चोक्रेट वाली खाने थी फिर यहां पाने बगएर कभी इंतिजाम है कि अगर आप फैज़ोश वगएर करना चाहें त तो हमने बच्चों को भी किया फ्रेश और खुद भी होगा फ्रेश तो फिर मैंने बान लिया बन क्योंकि गर्मी लग रही थी तो यह ती कुछ पिक्स यह क्या है आमना पिर हम आगा फिश हाउस में यह तनी काफिर प्यारी प्यारी फिश दिस ने देखिए गोल्डन और ना यह देखें जो है वाइलेट कलर की फिश कॉफी फिश थी और एक फिश तो बस खाने के लिए दोड़ा ही थी यह फिश अगर इसको दरा से भी मिले टच करें तो एक दम यह इस तरह मुझ खोल रही थी कि जैसे हमारी बार निकल के हमें खा जाएगी यह देखें पि जल्दी बार निकलने के चक्कर में हमारे बच्चे भी जल्दी निकल गया हम पीछे ले गए फिर आमना ढूनने लगी मुझे कि ममा कहां गई तो में पीछे थी फिर में उससे लगाई आवाज फिर हम बैठें इस राइट पर इतनी अच्छी नहीं थी राइट बस सो सो थी फिर हमने बाकी चीज़े खाएं और हम निकल गए घर के लिए बाए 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 तो ये था आज का गाडन व्लॉग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और वीडियो को लाइक करना माद भरिये का अल्ला हाफ़ेज खुश्या बाते हैं खुश्या है